मैं Radhey Shyam, lab technician, government polytechnic college Nagaur, e lecture six, subject code एक सौ आठ। soldering जालना या रांझना धातु के दो टुकड़ों को जोड़ने की एक विधि है। अनेक मिश्रित धातु जो जोड़ लगाने में काम आती है, टांका या जालना कहलाती है। टांका देने की क्रिया केवल यांत्रिक ही नहीं, क्योंकि जोड़ी जाने वाली धातुओं से जालन मिल जाती है और परिणाम स्वरूप कोई नई मिश्रित धातु बन जाती है। टांके दो प्रकार के होते हैं, पक्का टांका, कच्चा टांका। पक्का टांका वर्क है जो धातु के गर्म होने पर ही लगता है, अतः ये उन्हीं धातुओं को जोड़ने में काम आता है जो इतना ताप सह सके। पक्का टांका दो प्रकार का होता है, जस्ता या पीतल टांका जो विभिन्न अनुपातों में तांबे और जस्ता मिलाकर बनाया जाता है। ये धातु लोहा, तांबा, पीतल और गन मेटल जोड़ने के लिए प्रयुक्त होता है। चांदी का टांका विभिन्न अनुपात में चांदी और तांबा पीतल मिलाकर बनाया जाता है, जहां बारीकी और सफाई की आवश्यकता होती है, ये प्रयुक्त होता है। ये भी लोहा, इस्पात, पीतल और गन मेटल जोड़ने के काम आता है। कच्चा टांका वह है जो बहुत कम ताप पर गलता है और प्राय सभी धातुओं जोड़ने के काम आता है। विभिन्न अनुपात में रांगा और शीशा मिलाकर कच्चा टांका बनाया जाता है। कुछ मिश्रित मिला देने से गलनांक और भी कम हो जाता है। जोड़ी जाने वाली धातुओं का संपर्क में आने वाला ऑक्साइड के आवरण से ढका होता है, अतः टांका लगाते समय प्राय कुछ रासायनिक पदार्थों का प्रयोग करना पड़ता है, जिनके बिना टांका लगना संभव असंभव होता है। ये द्रव्यांक फ्लक्स कहलाते हैं। पक्के टांके में सुहागा काम आता है। कच्चे टांके में विभिन्न धातुओं के लिए प्राय सुहागा, नौसादर, क्लोराइड का प्रयोग किया जाता है। केशिका क्रिया क्लैम्परी एक्शन, इसके दो अर्थ होते हैं। पतली नलिकाओं में द्रव्यों की गति, सछिद्र माध्यम से होकर द्रव्यों की गति, जैसे मर्दा से होकर पानी का प्रवाह। इसमें से प्रथम घटना में प्रदर्शन के लिए प्राय केशिका नली का प्रयोग किया जाता है।
Brazing धातुओं को आपस में जोड़ने की एक प्रक्रिया है। इसमें भरने की वाली धातु फिलर मेटल का या मिश्रित धातु को 450 सेंटीग्रेड डिग्री से अधिक गर्म करके जोड़ने वाले दो या अधिक भागों के सटे भागों में स्थित रिक्त स्थानों में भर दिया जाता है। भरने की क्रिया कोशिका क्रिया क्लैंपिंग एक्शन द्वारा संभव होती है। अगला एक्सरसाइज प्रैक्टिकल नंबर वन।